दोस्तों, स्वागत है आपका इस NET SELF STUDY में। आज हम पढ़ेंगे Rajasthani भाषा और उसकी बोलियों के बारे में, Rajasthani language and dialects of Rajasthan. ये टॉपिक जो है ये ASSITANT PROFFESSOR के सिलेबस में डाला गया है और सभी Rajasthan के जो जितने सिलेबस हैं उनमें काफ़ी इसको प्राथमिकता दी जा रही है ताकि अदर स्टेट्स के जो भी लोग अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा टफ बनाने के लिए, क्योंकि Rajasthani कल्चर से जो Rajasthani लोग हैं वो ज़्यादा परिचित हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन आना निश्चित है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इसमें हम ओरिजिन और Rajasthani के रेफरेंसेस की हिस्टोरिकल ओरिजिन या ऐतिहासिक इसकी स्थिति के बारे में जानकारी लेंगे। इसका पहला पार्ट है। तो देखिए, Rajasthan में के भूभाग में बोले जाने वाली पहली जो इंपॉर्टेंट भाषा है वो Rajasthani है। करीब आठ करोड़ लोगों की भाषा है। Rajasthan की पॉपुलेशन करीब पाँच पॉइंट छः करोड़ जो भी सिक्स फाइव करोड़ जो मानी गई है। उसके अलावा भी Rajasthani डायस्पोरा जो फैला हुआ है वो इस भाषा को और कुछ अदर स्टेट्स भी Rajasthan के बॉर्डर वाले इलाकों में भाषा बोली जाती है किसी न किसी बोलियों के रूप में। तो इसकी मेजर आठ dialects हैं, मतलब आठ इसकी बोलियां हैं जिसमें Rajasthani को विभाजित किया गया है, वो भी हम आगे पढ़ेंगे। तो हम अब इसका ओरिजिन देखें तो आर्य भाषा ब्रांच जो भारत की है उसमें वैदिक संस्कृत से पाली जो उसके ब्रांच थी उसमें पाली और संस्कृत दो ब्रांच थी, मगधी प्राकृत, शौरसेनी प्राकृत और महाराष्ट्रन प्राकृत तीन ब्रांच थी। इसमें मेनली शौरसेनी प्राकृत की दो ब्रांच हुई, नागर अपभ्रंश और गुजर अपभ्रंश। गुजर अपभ्रंश की ब्रांच से ओरिजिन हुआ हिंदी का और Rajasthani का। तो भारत में जो भी ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं बाईस भाषाओं में कहीं नाम नहीं है Rajasthani का, लेकिन Rajasthani भाषा को साहित्य अकादमी अवार्ड दिया जाता है और ये सबसे अच्छे बड़े भूभाग पर, Rajasthan के सबसे बड़े भूभाग पर बोले जाने वाली करीब आठ करोड़ लोगों की भाषा है। तो इसका ओरिजिन समझिए, आर्य भाषाओं की ब्रांच की, वैदिक संस्कृत की, पाली, शौरसेनी प्राकृत की, गुजर अपभ्रंश से Rajasthani निकली है। तो आप क्या कहेंगे कि वैदिक संस्कृत के, पाली के, शौरसेनी प्राकृत के, गुजर अपभ्रंश से Rajasthani का ओरिजिन हुआ है। ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि गुजर अपभ्रंश से Rajasthani की ओरिजिन माना जाता है। कईयों ने अपना अलग मत भी दिया है, लेकिन यही एक सर्वसम्मत मत है कि शौरसेनी प्राकृत के गुजर अपभ्रंश से Rajasthan की ओरिजिन हुआ Rajasthani का। शौरसेनी एरिया जो माना जाता है, ब्रज वगैरह हो गया, भरतपुर, इस पूरे एरिया को शौरसेन कहा जाता था महाभारत काल में या महाजनपद काल में। लिंग्विस्टिक सर्वे of India उन्नीस सौ बारह की किताब है George A Grierson की, जिसमें Rajasthani लैंग्वेज का यानी भाषा के रूप में Rajasthani का पहली बार प्रयोग हुआ। ये ध्यान रखिए, कर्नल टॉड ने अपनी एनल एंड एंटिक्विटीज ऑफ Rajasthan में ज़रूर Rajasthan नाम का प्रयोग किया था, लेकिन भाषा के रूप में Rajasthani का प्रयोग श्री George A Grierson ने किया। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उन्नीस सौ बारह की इनकी किताब है लिंग्विस्टिक सर्वे of India. ये साइंटिफिक स्टडी थी Rajasthani लैंग्वेज और, और भारत की लैंग्वेजेस की, तो उसमें Rajasthani को स्थान दिया गया है कि ये एक वेस्टर्न जो Rajasthan है उसकी भाषा है। तो सितौरी जो एक फेमस लिंग्विस्टिक साइंटिस्ट थे, उन्होंने भी एक अपना मत रखा है कि गुजरी अपभ्रंश से ही इसका ओरिजिन हुआ है। लेकिन George A Grierson जो लिंग्विस्टिक सर्वे लिखते हैं उन्होंने कहा है कि नहीं, नागर अपभ्रंश से इसकी उत्पत्ति हुई है। सुनीति कुमार चटर्जी का एक अलग मत है कि सौराष्ट्रीय अपभ्रंश, जो कि देखिए मराठी अपभ्रंश मैंने आपको बताया था, उससे ही सौराष्ट्रीय अपभ्रंश निकला है और इसी से गुजराती निकली है और इससे ही मानते हैं कि Rajasthani का ओरिजिन हुआ है। तो ये अलग-अलग मत है ओरिजिन के।
साहित्य अकादमी अवार्ड जो है उन्नीस सौ चौहत्तर में Rajasthani भाषा के लिए शुरू किया गया था। देखिए, साहित्य अकादमी अवार्ड विभिन्न भाषाओं में दिया जाने वाला अवार्ड है, जिसमें कुछ लैंग्वेज भोजपुरी भी जैसी लैंग्वेज है जिसको ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं है, लेकिन उसमें क्योंकि रचनाएं होती हैं, लोकल टेल्स लिखी जाती हैं, कविताएं लिखी जाती हैं, भले ही वो ऑफिशियल भाषा ना हो लेकिन वो सामान्य प्रयोग की जन की भाषा है, इसलिए उन्नीस सौ चौहत्तर में Rajasthani को ये मानते हुए अवार्ड दिया गया। तो Rajasthani में VIJAYDAN DETHA जिनको कौन नहीं जानता, बहुत ही फेमस, बहुत ही बेहतरीन राइटर, इनकी किताबों पर कितनी मूवीज़ बन चुकी हैं। वातारी फुलवारी बहुत ही सुंदर किताब है और इसमें इनकी फोक टेल्स का कलेक्शन है, यानी लोक कथाओं का कलेक्शन है। और 2018 में बारीक बात के लिए 2018 में रामस्वरूप किशन को दिया गया है यही अवार्ड। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाटा था। उन्नीस सौ पचासी में सूर्यमल मिश्रण शिखर पुरस्कार की शुरुआत हुई। ये दिया किसके द्वारा जाता है? Rajasthan गवर्नमेंट की Rajasthan भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी बीकानेर में स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कीजिए, यहाँ से दिया जाता है। पहले अवार्डी जो थे इसके शक्तिदान कौविया जी थे, जिनकी एस्से के लिए, जिनका एक एस्से था या इनका निबंध था संस्कृति सोरम उन्नीस सौ पचासी छियासी में दिया गया। अंतिम अवार्डी जो इसके हैं दो हज़ार तेरह चौदह में दिया गया है बदलती सरगम के लिए श्री नंद भारद्वाज जी को। कैश अवार्ड है इकहत्तर हज़ार रुपये का। तो सूर्यमल मिश्रण जी जो खुद एक बहुत महान कवि थे, वंश भास्कर जैसी रचना इन्होंने लिखी है, इनको कौन नहीं जानता, क्रांतिकारी कवि के रूप में मशहूर थे। तो इनकी रचनाओं को सम्मानित करने के लिए, उनकी एग्जिस्टेंस को सम्मानित करने के लिए यह अवार्ड शुरू किया गया। kuvlaymala एक ऐसा ग्रंथ है जो Rajasthani के बारे में काफ़ी कुछ कहता है। सात सौ अठहत्तर AD का ग्रंथ है जिसको आठवीं सेंचुरी का माने तो ये जैन मॉन्क ने लिखा है, जो अठारह देशी भाषाओं के बारे में बताता है, जिसमें marubhasha के रूप में ये Rajasthani के एग्जिस्टेंस को मानता है। marubhasha ही वेस्टर्न Rajasthan की भाषा है, पश्चिमी Rajasthan की भाषा, जिसे MARWADI कहा जाता है। उसने ये कहा है कि ये भाषा पश्चिमी Rajasthan में बोली जाती है और ये MARWADI है, जिसको उसने marubhasha का नाम दिया। हुणों के हमले का वर्णन भी इसी किताब में मिलता है, तो ये नोट करने लायक चीज़ है। अकबरनामा या आईन अकबरी जिसको कहा जाता है, अबुल फजल ने जो लिखा, जो उनके नवरत्न थे, उन्होंने MARWADI को लैंग्वेज ऑफ राजपूताना माना है, क्योंकि मुगल संबंध राजपूताने के साथ स्थापित हो चुके थे, शादियां हो रही थी और पॉलिटिकल संबंध थे, राजनीतिक संबंध थे, तो उन्होंने भी काफ़ी स्टडी किया इस बारे में। Rajasthan में काफ़ी समय व्यतीत किया उन्होंने, काफ़ी सारी लड़ाइयाँ लड़ी, तो उन्होंने भी Rajasthan की भाषा को MARWADI कहा है आईन अकबरी में। पिंगल शिरोमणि कवि कुशल लाभ की जो थी, उन्होंने भी अकबरनामा में जो डिटेल दी गई MARWADI में उसको सत्यापित किया है कि नहीं, भाषा थी ये उस समय। तो ये Rajasthani के रेफरेंसेस थे। तो ये था Rajasthan का ओरिजिन एंड रेफरेंसेस। अगले पार्ट में हम इसके dialects, उपबोलियाँ, बोलियाँ पढ़ेंगे। वीडियो देखने के धन्यवाद, सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.